हमारे हिंदू धर्म में पति की लंबी आयु और अखंड सौभाग्य के लिए सुहागिन महिलाएं वट सावित्री का व्रत रखती हैं और इस व्रत में सुहागिन महिलाएं बरगद यानी वट के पेड़ की पूजा करती हैं। ये व्रत जेठ के महीने में पंद्रह दिन के अंतर पर दो बार रखा जाता है। पहला जेठ मास की अमावस्या को और दूसरा जेठ मास की पूर्णिमा तिथि को। हमारे देश के बहुत सारे हिस्सों में महिलाएं ज्येष्ठ की अमावस्या पर और कुछ जगह पर पूर्णिमा के दिन वट सावित्री का व्रत रखती हैं और दोनों ही व्रत में पूजा पाठ करने का विधान, कथा, नियम और महत्व एक जैसे ही होते हैं। ऐसे में आज की इस वीडियो में आप जानेंगे साल 2023 में पड़ने वाली वट पूर्णिमा यानी कि जेठ पूर्णिमा की तिथि और शुभ मुहूर्त के साथ ही इस दिन पूजा करते समय और ख़ास तौर पर वट वृक्ष की परिक्रमा करते समय या पूजा करते समय किन किन मंत्रों का जाप करना चाहिए, किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। और आप जानेंगे सत्यनारायण व्रत किस दिन रखना है, अगर पूर्णिमा की तिथि दो दिन तक है तो ऐसे में किस तिथि को उपवास करना चाहिए और कब स्नान दान करना चाहिए। इस बार पूर्णिमा तिथि दो दिन होने के कारण दो दिन तक पूर्णिमा मनाई जाएगी, जिसमें तीन जून शनिवार को पूर्णिमा का उपवास रखा जाएगा और इसी दिन श्री सत्यनारायण भगवान की पूजा करके श्री सत्यनारायण भगवान का व्रत भी रखा जाएगा। और चार जून रविवार को उदया तिथि के अनुसार पूर्णिमा का स्नान किया जाएगा और स्नान करने के बाद दान पुण्य जैसे काम आप कर सकते हैं। पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होगी तीन जून शनिवार की सुबह ग्यारह बजकर अठारह मिनट से और समाप्त होगी चार जून रविवार की सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट पर। ऐसे में पूर्णिमा तिथि का उपवास तीन जून को शनिवार के दिन सुबह से प्रारंभ होगा और रात को चंद्रोदय के साथ ही समाप्त हो जाएगा। पूर्णिमा के दिन चंद्र देवता की पूजा का विधान है, क्योंकि ये तिथि चंद्र देवता को समर्पित मानी जाती है। साथ ही इस दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी जी की पूजा का भी विधान है। अब जानिए तीन जून शनिवार के दिन रहने वाले शुभ मुहूर्त और अशुभ मुहूर्त के बारे में। तो तीन जून शनिवार को यानी कि जिस दिन पूर्णिमा का उपवास रखा जाएगा, सूर्योदय रहेगा सुबह पाँच बजकर चौवालीस मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम सात बजकर पाँच मिनट, ब्रह्म मुहूर्त का समय रहेगा सुबह चार बजकर आठ मिनट से चार बजकर छप्पन मिनट तक। राहुकाल का समय जो कि अशुभ मुहूर्त माना जाता है सुबह नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक रहेगा। तो आप सुबह की जो पूजा है वो राहुकाल का समय प्रारंभ होने से पहले कर लें और इस दिन चंद्रोदय शाम छह बजकर बत्तीस मिनट पर रहेगा। ऐसे में चंद्र देवता की जो पूजा का समय है वो शाम छह बजकर बत्तीस मिनट के बाद से आप कभी भी कर सकते हैं। इस समय के बाद से आप कभी भी चंद्र देवता की पूजा करके अपना उपवास भी खोल सकते हैं।
चार जून रविवार को, यानी जिस दिन पूर्णिमा का स्नान और दान है, उस दिन सूर्योदय का समय सुबह पाँच बजकर चौवालीस मिनट, सूर्यास्त का समय शाम सात बजकर पाँच मिनट पर रहेगा। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर आठ मिनट से चार बजकर छप्पन मिनट तक रहेगा और राहु काल का समय शाम साढ़े चार से छह बजे तक रहेगा। आप इस दिन कोशिश करें कि पूर्णिमा तिथि समाप्त होने से पहले पहले पूर्णिमा का स्नान और दान जरूर कर लें। पूर्णिमा का स्नान करने के लिए वैसे तो ब्रह्म मुहूर्त का समय सबसे उत्तम होता है। इस दिन हो सके तो पवित्र नदियों के जल में स्नान करना चाहिए और अगर ऐसा संभव ना हो तो घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर जरूर स्नान करें। और क्योंकि इस दिन रविवार का दिन है तो पीपल के पेड़ की पूजा इस दिन नहीं की जाती है। ऐसे में आप पीपल के पेड़ की पूजा या वट वृक्ष की पूजा शनिवार के दिन ही करें तो ज़्यादा अच्छा है। वट वृक्ष यानी बरगद का पेड़, और ये एक बहुत विशाल, बहुत बड़ा पेड़ होता है और इस पेड़ की उम्र भी बहुत लंबी होती है। इसीलिए सुहागिन महिलाएं अपने सुहाग की लंबी आयु की कामना के लिए बरगद के पेड़ की पूजा करती हैं। वट वृक्ष में जो जटाएं लटकती रहती हैं उन्हें सावित्री देवी का रूप माना जाता है। हिंदू पुराण में बरगद के पेड़ में श्री ब्रह्मा, विष्णु और महेश का साक्षात वास होता है। इस वृक्ष की जड़ में ब्रह्मा जी का वास होता है, बीच में श्री विष्णु और सबसे ऊपरी सामने के भाग में भगवान शिव का वास माना जाता है। इसलिए इस वृक्ष के नीचे बैठकर पूजा करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। वट पूर्णिमा का व्रत रखने वाली महिलाएं सुबह सुबह स्नान करके एक टोकरी में सुहाग की सारी सामग्री लेकर सत्यवान और सावित्री की मूर्ति लेकर वट वृक्ष के नीचे एकत्रित होती हैं। फिर वट वृक्ष के चारों ओर कच्चा सूत लपेटकर जल अर्पित करके हल्दी, कुमकुम, रोली और पूजन सामग्री अर्पित करके विधिवत पूजा अर्चना करती हैं और अपने पति की लंबी उम्र की कामना करती हैं। इस समय महिलाएं सावित्री और सत्यवान की कथा सुनती हैं और पूजा आरती के बाद अपनी सासू माँ को बायना भी देती हैं। इससे उन्हें सौभाग्यवती और पुत्रवती होने का वरदान मिलता है। पौराणिक कथा के अनुसार वट वृक्ष का पूजन करके और व्रत करके ही देवी सावित्री ने यमराज से अपने पति को वापस पा लिया था। तभी से पति की लंबी आयु की कामना के लिए इस व्रत का विधान प्रचलित हो गया। वट वृक्ष की पूजा करते समय इस मंत्र का जाप करें। यानी कानी च पापानी जन्मांतरम कृतानि च तानि सर्वाणि विनश्यन्ति प्रदक्षिण पदे पदे। इस दिन वट वृक्ष की पूजा करने के बाद सुहागिन महिलाओं को सुहाग की सामग्री एक दूसरे को बांटनी चाहिए। ये तो हुई वट पूर्णिमा की बात। जो लोग आज के दिन पूर्णिमा को उपवास रखते हैं उन्हें सुबह संकल्प लेकर अपना व्रत प्रारंभ करना चाहिए। व्रत की कथा पढ़ने सुनने के साथ ही श्री विष्णु भगवान के मंत्रों का जाप करना चाहिए और सबसे अंत में आरती करके भगवान विष्णु को भोग अर्पित करना चाहिए।
भोग चाहे फलों का हो या मिठाइयों का हो, तुलसी पत्र जरूर रखें, क्योंकि बिना तुलसी पत्र के भगवान विष्णु की पूजा अधूरी मानी जाती है। रविवार के दिन तुलसी जी में और पीपल के वृक्ष में जल अर्पित नहीं किया जाता है, इस बात का आप ध्यान रखें। और आज के दिन सफेद रंग की वस्तुओं का या मौसमी वस्त्रों का, मौसमी फलों का दान करने से सभी मनोवांछित कामनाओं की पूर्ति होती है। रात के समय चंद्र देवता की पूजा जरूर करें और इस दिन श्री सत्यनारायण भगवान की कथा भी सुनें। इस दिन सुनी जाने वाली सत्यनारायण भगवान की कथा और जेठ पूर्णिमा की कथा भी हमारे चैनल पर सुनाई जाएगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो और आपको कथाएं सुनना पसंद हो तो आप हमारे चैनल पर इन कथाओं को सुनकर हमारी वीडियोस को लाइक जरूर कीजिएगा।